दोस्तों, अगर आपने किसी भी कंपनी के LPG gasconnection ले रखी है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो 1 जून 2024 से यानी कि अब से 3-4 दिन बाद से आपका जो gasconnection है वो हमेशा के लिए बंद कर दिया जाएगा। तो अगर आपने किसी भी कंपनी का ले रखा है LPG connection तो ये वीडियो ध्यान से पूरा देखिए। आप सबसे पहले समझते हैं कि gasconnection बंद क्यों हो जाएगी। तो आपको बता दें कि जैसे बैंकों में एक नियमित समय अंतराल पर kyc करवाना दोबारा से ज़रूरी होता है, यानी कि अगर आपने बैंक अकाउंट ओपन करते हुए kyc डॉक्यूमेंट दिया है, फिर भी 5 साल 10 साल के अंदर आपको जो है एक बार फिर से बैंक में जाकर अपना kyc डॉक्यूमेंट सबमिट करना होता है। रेगुलर इंटरवल पर आपको kyc update करना होता है। ठीक उसी तरह LPG gasconnection के लिए भी नियम लागू होती है, आपको रेगुलर अंतराल पर अपना kyc update कराना होता है अपने डिस्ट्रीब्यूटर के यहाँ से। आप जो है चाहे तो ऑनलाइन भी अपना kyc कंप्लीट कर सकते हैं। तो इसी को लेकर जो है यहाँ पर पेट्रोलियम और गैस मंत्रालय ने आखिरी डेडलाइन जारी की है जो कि 31 मई है, यानी कि 31 मई तक आप अपने रसोई गैस का ekyc अगर नहीं कराते हैं तो आपको सिलेंडर नहीं मिलेगा और साथ ही साथ आपका जो कनेक्शन है वो भी बंद कर दिया जाएगा। तो आप जो है किस तरीके से अपना kyc करवा सकते हैं वो बता देते हैं। वैसे तो आप ekyc भी कर सकते हैं, कोई भी कंपनी की जो आपने कनेक्शन ले रखी है उसकी मोबाइल ऐप को डाउनलोड करने के बाद वहां पर आप ekyc पे सबमिट करेंगे तो सीधा आपको पहले वो प्ले स्टोर पे लेके जाएगा, जहां पर आपको फेस ऑथेंटिकेटर ऐप डाउनलोड करना होगा, जैसे मेरे केस में हुआ है। तो UIDAI का जो फेस ऑथेंटिकेटर ऐप है वो आपके लिए काम नहीं करेगा, क्योंकि आप जब तक उसका फेस स्कैनर या इस स्कैनर इस्तेमाल नहीं करेंगे तब तक वो काम नहीं करेगा। इसके लिए हार्डवेयर भी चाहिए, सिर्फ सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने से कुछ नहीं होगा। तो बेहतर होगा कि आप ekyc के चक्कर में ना पड़े, अपना gasconnection जो भी कार्ड आपको मिला हुआ है वो कार्ड ले लीजिए, अपना आधार कार्ड ले लीजिए और जहां से आपने कनेक्शन लिए हैं यानी कि अपने डिस्ट्रीब्यूटर के पास पहुंच जाइए और वहां पर अपना kyc डॉक्यूमेंट सबमिट करके kyc कंप्लीट करवा लीजिए, ताकि आपका जो कनेक्शन है वो बचा रहे। नहीं तो अगर आपका कनेक्शन बंद हो जाता है तो फिर ऐसे में आपको परेशानी हो सकती है उसे दोबारा से चालू करवाने में। पहली बात कि आपको ना ही कोई सिलेंडर मिलेगा और ना ही आपको किसी भी तरीके की सब्सिडी दी जाएगी अगर आपको सब्सिडी मिल रही होगी तो। और वैसे भी आप लोगों को बताते चले कि जितने लोगों ने gasconnection लिए हैं उन सभी को बहुत दिनों से कंपनी के द्वारा कॉल करके या फिर ऐसे ही जानकारी दी जा रही थी लगातार कि आप जो है अपना kyc डॉक्यूमेंट सबमिट कर दीजिए। और सरकार ने भी गाइडलाइन जारी की थी, डेडलाइन जारी किया था उन्होंने, और उसके बाद जो है आखिरी डेडलाइन है। अब मुझे नहीं लगता है कि 31 मई के बाद किसी भी तरीके से ये डेडलाइन एक्सटेंड होने वाली है। तो बेहतर है कि अगले 3 दिनों में अपने डिस्ट्रीब्यूटर के पास जाकर अपना kyc डॉक्यूमेंट सबमिट करिए और अपने कनेक्शन को बंद होने से बचा लीजिए। और चलते-चलते एक और बात आपको बताते चले कि अगर आपने ujjwala yojana के तहत आपने लिया है अपना गैस सिलेंडर, तो ऐसे में तो आपको सब्सिडी भी लगभग तीन सौ रुपये के आसपास मिल रही होगी। और ऐसे में अगर आपका कनेक्शन बंद हो जाता है तो फिर आपको दूसरे कार्ड पे लेना होगा अपना जो है सिलेंडर, जिसमें आपको किसी भी तरीके की सब्सिडी ना मिलेगी। तो बेहतर होगा कि अगर आप अभी आठ सौ, अ, नौ सौ के आसपास पेमेंट कर रहे हैं अपने एक गैस कनेक्शन का, अ, सिलेंडर का, तो इसके लिए आपको तीन सौ रुपये की सब्सिडी मिल जाती है, यानी कि पाँच सौ छः सौ के आसपास अभी भी आपको जो है यहाँ पर गैस सिलेंडर मिल रहा है। तो अगर आपके नज़दीक में वितरक है तो वहाँ पे चले जाइए, नहीं तो आज नहीं तो कल आपको जाना है। अगर कनेक्शन बंद भी हो जाता है, मान लिया कि आप किसी कारणवश ना जा पाए और आपका कनेक्शन बंद कर दिया जाता है, हालांकि मुझे नहीं लगता है कि कनेक्शन इतनी जल्दी बंद हो जाएगी, लेकिन फिर भी अगर आपने kyc ना कराया और अगर बंद हो जाती है तो फिर आपको, आप जैसे ही अपना kyc update कराएंगे दोबारा से आपका वो कनेक्शन चालू हो जाएगा और फिर से आप उस कार्ड से अपना जो है सिलेंडर उठा पाएंगे। तो इतनी भी डरने की बात नहीं है कि अगर एक बार कनेक्शन बंद हो गया तो दोबारा से कनेक्शन लेना होगा, नहीं, ऐसा नहीं है। उस, उस कनेक्शन के लिए ही आपको kyc डॉक्यूमेंट जब तक सबमिट नहीं करेंगे तब तक वो कनेक्शन बंद रहेगा, और जैसे ही kyc डॉक्यूमेंट सबमिट कर देते हैं फ्यूचर में कभी भी, तब जाके आपको जो है सिलेंडर मिलेंगी और उस पर सब्सिडी भी आपको मिलने लगेंगी। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल लगी होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, दीजिए इजाज़त। Thank you.